दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं उत्तराखंड से। आप नीचे देख रहे होंगे कि नदी बह रही है बहुत आगे, शायद कैमरा में आपको दिख पा रही हो, और बीच बीच में ऐसे कुछ मीटर्स लगा रखे हैं। इनमें से एक मीटर्स के हम देखते हैं तो नदी का पानी आपके पास जब मानसून होगा तो यहाँ तक आ सकता है, इसलिए आपके पास नापने के लिए आपके पास मीटर लगा रखा है। ये डीएल मतलब डेंजर लेवल है, ठीक है। लगभग लगभग पॉइंट नाइन फाइव मीटर पे आप डेंजर लेवल है। उसके बाद एक हाई फ्लड लेवल है, मतलब इसके बाद एच एफ एल के बाद अगर पानी ऊपर होता है तो आपको यहाँ पर जो आसपास के लोग हैं उनको जगह वैकेट करनी पड़ेगी। तो पूरा आपके पास मार्किंग दे रखा है। इसका मतलब देखो, शायद अभी आपको उतनी दूर पानी दिख भी नहीं रहा है, इसका मतलब मानसून में वो पानी यहाँ तक भी आ जाता है। दोस्तों, आपको मेरे पीछे एक सस्पेंशन ब्रिज दिख रहा होगा, अभी हम उससे जाने भी वाले हैं मेरे गांव की तरफ। और जितना भी लोड आ रहा होगा वो सारा लोड कैरी करेगा वो स्लैब डेक, वो डेक फिर जाएगा फर्दर आपके पास सस्पेंशन ब्रिजेस पर, जो उस पर वायर्स लगी हुई है ऊपर, और अल्टीमेटली वो साइड में जो दो पिलर कॉलम है वो सारा लोड वहाँ से ट्रांसफर होगा। वापस बोल रहा हूँ, जो लोग चल रहे हैं उसके डेक पर वो लोड ट्रांसफर होगा केबल्स पर, जो केबल्स लगी हुई है सस्पेंशन ब्रिज पे, और लोड फाइनली ट्रांसफर होगा वो साइड पे जो कॉलम लगा हुआ है, इधर वाला कॉलम आपको अभी नहीं दिख रहा होगा, फाइनली वो ग्राउंड पे आपके पास जाएगा। दोस्तों, वो पुल आप देख रहे होंगे ना, वो थोड़ा सा देख रहे होंगे क्षतिग्रस्त हो रखा है, और चलते हैं वहाँ पर, देखते हैं कि उस पर जाने में कितने वाइब्रेशन होते हैं, लोड ट्रांसफर मैकेनिज्म भी समझेंगे। तो दोस्तों, सस्पेंशन ब्रिज में आपके पास जो डेक को वो वायर्स कैरी कर रही है ना, वो वायर्स का अल्टीमेट लोड यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। सारी वायर्स ने लोड ले रखा है, वो वायर्स अल्टीमेटली ये लोड आके यहाँ पर आपके पास फाइनली ये देखिए डक्ट से अंदर वहाँ से कॉलम बना होगा, वहाँ पे ट्रांसफर हो जा रहा है। तो जा रहे हैं इस टूटे हुए पार्ट पर, ये थोड़ा सा टूटा हुआ है, थोड़ा सा वाइब्रेशन तो होगा, लेकिन ओके, नीचे में नदी में जाने से ज़्यादा इजी है। तो आपको पैदल चल के ही इस ब्रिज को क्रॉस करना है, तभी आपको वहाँ पर रोड मिलेगी। बाकी इस जगह को दूसरी जगह से कनेक्ट करने के लिए और कोई भी जगह नहीं है, और वो ब्रिज टूटा हुआ है। तो जानते हैं कि ब्रिज क्यों टूटा होगा, चलते हैं स्मार्ट बोर्ड पर।
दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं संडे का फंडा में। ब्रिज क्यों टूटा उससे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि सस्पेंशन ब्रिज क्या होता है और स्टेड ब्रिज क्या होता है। जो आप अभी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है एक केबल स्टेड ब्रिज, जहां पर केबल्स का लोड कॉलम पर और फिर अल्टीमेटली ग्राउंड पर ट्रांसफर हो रहा है। और यह ब्रिज जो हमने इस बार के संडे का फंडा में देखा, यह है सस्पेंशन ब्रिज, जहां पर केबल्स कैरी कर रही हैं डेक का लोड और वापस से वो केबल्स केबल्स पर ही लोड ट्रांसफर कर रही है और एंड में वो कॉलम के थ्रू सॉइल पे जा रही हैं। दोस्तों, ये ब्रिज क्यों टूटा और सिविल इंजीनियर को कुछ भी खराब कहने से या दोष देने से या उसकी गलती निकालने से कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि दो कंडीशंस में अगर bridge, building, road, flyover, railway track, dam, इनमें से किसी भी चीज का फेलियर होता है, इनफैक्ट सिविल इंजीनियर के बनाए हुए किसी भी स्ट्रक्चर का फेलियर होता है, तो इन दो कंडीशंस में कभी भी सिविल इंजीनियर की गलती नहीं होती है। पहला, अगर वो स्ट्रक्चर का डिजाइन लाइफ पूरा हो चुका है, और दूसरा, जो उस पे लोड आया वो डिजाइन लोड से बहुत ज्यादा था, इवन की factor load, factor of safety लगाने के बाद उससे भी ज्यादा था, तो इसमें सिविल इंजीनियर की गलती नहीं है। सिविल इंजीनियर के अकॉर्डिंग एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर इतनी डिजाइन लाइफ के लिए और इतने लोड के लिए सेफ रहेगा। अगर डिजाइन लाइफ उससे ज्यादा होती है या लोड उससे ज्यादा होता है तो इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं है। यहां पे क्या फेलियर था बताता हूं दोस्तों। आपके पास एक होता है आपके पास स्टेड ब्रिज, है ना, जैसे Bombay Sea Link is a stayed bridge, मैंने इसका एक संडे का फंडा आपको पहले दिखाया था, ये भी एक स्टेड ब्रिज था जहां पर सारा लोड वायर्स के थ्रू एक पिलन पे जा रहा है और पिलन अल्टीमेटली उसको ग्राउंड पे ट्रांसफर कर रहा है। आपके पास Bombay Sea Link against stayed bridge, जहां पे पिलन के थ्रू वो कॉलम पे जा रहा है, और सॉरी वायर्स के थ्रू वो पिलन पे जा रहा है और अल्टीमेटली वो ग्राउंड पे जा रहा है। सस्पेंशन ब्रिज क्या है, जहां पर वो केबल्स के थ्रू जो लोड जा रहा है वो ऊपर इनिशियली वो केबल्स पे ही जा रहा है। केबल्स, ये डेक है, यहाँ पे ट्रैफिक आएगा, वो केबल्स पे लोड जा रहा है और वो फिर केबल्स पे ही ट्रांसफर हो रहा है। अल्टीमेटली हाँ कॉलम के थ्रू वो सॉइल पर ट्रांसफर होगा, पर इनिशियली ये केबल्स, केबल्स पे ही लोड ट्रांसफर कर रही हैं। ठीक है, अब मैं आगे आऊं अपने इस ब्रिज के फेलियर के ऊपर, उससे पहले आपको बता दूं, इसको हम कहते हैं डेक, जहां पर गाड़ी चल रही होगी या लोग चल रहे होंगे। आपके पास ये हो गया टावर, आपके पास ब्लैक हो गई केबल्स और ऑफकोर्स ये फाउंडेशन आपके पास हो गया। अब मेरा जो इस बार का ब्रिज था वो सस्पेंशन ब्रिज था, स्टेड ब्रिज का ऑलरेडी मैंने संडे का फंडा में दिखा चुका है आपके पास। तो सस्पेंशन ब्रिज में जब यहाँ पे एक ट्रैफिक आया आपके पास, तो आपके पास ये जो रेड वाले केबल्स थी ये आ गई टेंशन में, क्योंकि गाड़ी का वेट नीचे होगा, यहाँ पर टेंशन लगेगी। और जो ग्रीन वाले आपके पास कॉलम्स हैं ये आप आपके पास आ गए कंप्रेशन में। अगर ये tensile stress more than permissible हो गया इनमें से किसी भी केबल का, so that will be a failure. और इस कॉलम का जनरली कंक्रीट का होता है, जो कंप्रेसिव लोड आया वो परमिसिबल स्ट्रेस से हो गया, तो वो भी फेलियर आपके पास हो जाएगा। Any of these things. Plus one more thing दोस्तों, आप सबको पता है कि अगर मेरे पास ऐसा कोई कॉलम या कोई भी चीज है और यदि लोड मेरा एग्जैक्टली सेंटर ऑफ मास पे आया तो only direct stress will be coming. इसका क्रॉस सेक्शन मैं आपको अगर दिखाऊं तो यहां पर लोड आया तो only direct stress will be coming, that will be force by area. पर if load will come at an eccentricity तो then along with direct stress bending stress will be coming, that will be M by I into Y. और इस तरीके के जो मैंने आपको अभी दिखाया, कभी भी एसेंट्रिक लोड आया या एसेंट्रिक लोड तो नहीं था पर आपने कंडीशंस एसेंट्रिक बना दी, यहां की वायर्स और यहां की वायर्स में कुछ भी डिसिमेट्री हुई, कुछ भी सिमेट्री से अलग हुआ, तो जिसके कारण आपके पास एक तरफ आपके पास मूवमेंट ज्यादा आएगा जहां पे बेंडिंग स्ट्रेस ज्यादा होंगे और फेलियर होने का चांस ज्यादा है, उससे ये फेलियर हो सकता है। तो जब भी ये पूरा फेलियर नहीं हुआ, आपके पास एक तरफ का मेंबर टॉपल कर गया, तो मे बी इन इस एक्सिस के अलोंग सिमेट्री नहीं थी, किसी एक केबल में ज्यादा लोड आया जिसके साथ कारण एसेंट्रिसिटी जनरेट हुई, बेंडिंग स्ट्रेस आए और फेलियर हो गया। ऑल्दो क्योंकि ये मेरे गांव की तरफ जाने वाला, मेरे गांव में रोड नहीं जाता है, आपको एक तरफ गाड़ी पार करके फिर कई कई मीलों तक पैदल चलना पड़ता है, इस ब्रिज के ऊपर से हम जाते हैं। तो यहां पर जो फेलियर था डिजाइन लाइफ से ज्यादा हो चुके थे इसको, लेकिन डिजाइन लाइफ से ज्यादा होने के बाद भी फेलियर नहीं हुआ था। ऑल्दो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को मना कर देना चाहिए जब डिजाइन लाइफ से ज्यादा हो गया कि अब फेलियर, अब आपके पास इस पे चलने के लिए उपयुक्त नहीं है, नीचे नदी से चाहे चले जाओ पर यहां से मत चलो। लेकिन फिर भी इसका जो फेलियर हुआ था वो ना तो डिजाइन लाइफ, डिजाइन लाइफ पूरी हो गई थी पर फेलियर नहीं हुआ था, ना ही एसेंट्रिक के कारण हुआ, ना ही आपके पास एसेंट्रिक लोडिंग आई या सिमेट्री में कोई दिक्कत हुई। यहाँ पे फेलियर आपके पास हुआ था जो 2013 में उत्तराखंड में आपके पास डिजास्टर हुआ था, त्रासदी हुई थी, वहां पे जो फ्लड लेवल था, मैंने आपको इस वीडियो में दिखाया भी है हाई फ्लड लेवल, वो हाई फ्लड लेवल के भी ऊपर, थोड़ा सा नहीं उसके भी दो गुना ऊपर वहां पे फ्लड आ रखा था। इस पुल के आप यकीन नहीं मानेंगे दोस्तों, इस पुल के यहां से भी ऊपर आपके पास पानी था और उस वाटर प्रेशर के लिए डिजाइन नहीं किया गया था, तो इसलिए यहां पे इसका फेलियर हुआ था। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरीके की और वीडियोस देखने के लिए do join me on my Telegram Civil by Abhinav sir and subscribe this channel. Thank you.